Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नेक्स्ट आपका हो जाएगा थर्टी सिक्स, ठीक है। इससे पहले हमने एक से लेकर थर्टी फाइव तक, ठीक है, एक से लेकर थर्टी फाइव तक जो भी आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है वो हमने डिस्कस कर लिए हैं। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की, ठीक है, जो कि आपका यूनिट सिक्स है। पूछ रहा है रेखीय फास्फोनाइट्रिलिक हैलाइड क्या है। क्या पूछ रहा है? रेखीय यानी कि लीनियर आपका फास्फोनाइट्रिलिक हैलाइड क्या है, ये आपको बताना है या इस पे शॉर्ट नोट लिखना है, ठीक है। कह रहा है अकार्बनिक रबड़ या रबड़ पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए या, ठीक है। तो ये जो आपका रेखीय फास्फोनाइट्रिलिक हैलाइड होते हैं या इन्हीं को क्या कहते हैं, अकार्बनिक रबड़ कहते हैं, ठीक है, अकार्बनिक रबड़। इन पर क्या करना है आपको शॉर्ट नोट लिखना है, ठीक है, किस पर, रेखीय फास्फोनाइट्रिलिक हैलाइड, ठीक है। तो इसमें क्या होगा आपका, ये जो आपका यौगिक होगा, ठीक है, फास्फोनाइट्रिलिक एसिड हैलाइड, इसमें क्या होगा, एक तो आपका फास्फो फास्फोरस ग्रुप लगा होगा, ठीक है, बाकी क्या लगा होगा आपका, एक नाइट्रोजन लगा होगा, ठीक है, और बाकी क्या कह रहा है हैलाइड, ठीक है। तो एक आपका कोई भी हैलाइड होगा यहाँ पर, जहाँ एक्स क्या है आपका हैलाइड, ठीक है, जो कि आपका क्लोरीन हो सकता है, क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, ठीक है। तो इसकी हम बात करेंगे, लेकिन ये होगा कैसा, लीनियर होगा, लीनियर, ठीक है, रेखीय। चलिए अकार्बनिक रबड़ या फास्फोनाइट्रिलिक हैलाइड की बात करें तो कह रहा है जब फास्फोरस, ठीक है, क्या है, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड यानी कि P C L five तथा अमोनियम क्लोराइड को परस्पर एस टेट्राक्लोरोएथेन में पश्चवाहित किया जाता है, ठीक है, पश्चवाहित करते हुए गर्म करते हैं तो उत्पाद का वह भाग, कौन सा उत्पाद का वह भाग जो कि पेट्रोलियम ईथर में अविलेय है, ठीक है, जो उत्पाद बनता है उसका भाग कौन सा होगा, वह भाग जो आपका पेट्रोलियम ईथर में कैसा है, अविलेय है, यानी कि नहीं घुलता है, का लगभग संगठन क्या होता है, N P C L two का होल एन, ठीक है, उसका जो संगठन होगा वो कैसा होगा, नाइट्रोजन होगा, फास्फोरस होगा और आपका क्लोरीन होगा, ठीक है, इसका होल एन पी सी एल five होता है, ठीक है। क्या होगा आपका, एन पी सी एल टू का होल एन, ठीक है, डॉट आपका पी सी एल फाइव ये होता है, ठीक है। कब, जब करना क्या है, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड, क्या लिया अभी आपने, पी सी एल फाइव ले लिया, ठीक है, क्या लिया, P C L five phosphorus pentachloride तथा दूसरा क्या है आपका अमोनियम क्लोराइड, ठीक है, प्लस आपका क्या है, plus N H four C L, ठीक है। तो ये फास्फोरस क्लोर फास्फोरस आपका क्लोराइड पेंटाक्लोराइड हो गया और अमोनियम क्लोराइड हो गया, ठीक है। ये दो चीजें आपकी हो गई, ठीक है। अब इनको क्या करना है, परस्पर एस टेट्राक्लोरोएथेन में पश्चवाहित करते हुए, अब एक क्या लेना है आपका टेट्राक्लोरोएथेन लेना है, ठीक है। इसमें क्या करना है, पश्चवाहित करते हुए यानी कि इनमें बहाते हुए, इनमें डालते हुए गर्म करते हैं, ठीक है। तो जो आपका उत्पाद बनता है, जो आपका प्रोडक्ट बनता है, ठीक है, क्या बनेगा आपका, जो प्रोडक्ट आपका बनेगा, ठीक है, जो प्रोडक्ट बनेगा उसका वह भाग जो पेट्रोलियम ईथर में अविलेय है, ठीक है, इसका जो प्रोडक्ट बनेगा इसका वह भाग, कौन सा भाग, जो आपका पेट्रोलियम ईथर में ना घुले, ठीक है, तो उसका लगभग संगठन क्या होता है, एनपी और सी एल टू का होल एन, साथ ही में क्या रहेगा आपका पी सी एल फाइव होता है, ठीक है। तो ये आपका प्रोडक्ट का भाग होता है N P C L two का होल एन डॉट आपका पी सी एल फाइव, ये वो भाग होता है जो पेट्रोलियम ईथर में नहीं घुलता है, ठीक है। जहां एन का मान छोटा, ठीक है, एन का मान क्या है, छोटा है, जो 10 से 15 हो सकता है, ठीक है। एन की वैल्यू कितनी हो सकती है आपकी, 10 से 15। इस यौगिक का संभव सूत्र निम्न है। तो ये जो आपका यौगिक बना है इसका संभव सूत्र यानी कि कुछ इस तरह से दे रखा है, ठीक है। तो मान लो पॉसिबल स्ट्रक्चर आपका ये है, ठीक है। क्या है आपका, यहाँ पर आपका क्या पड़ा था, P O sorry N P C L two का होल एन डॉट क्या था आपका, पी सी एल फाइव था, ठीक है। तो इसका संभव सूत्र कुछ इस तरह से है आपका, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, फास्फोरस से क्लोरीन लगे हुए हैं प्लस आपका नाइट्रो नाइट्रोजन लगा हुआ है, ठीक है। अब इसके अंदर जो आपका फास्फोरस, क्लोरीन, क्लोरीन और नाइट्रोजन दिखाई दे रहा है, ये आपकी यहाँ पर कई यूनिट हो सकती हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखा है एन माइनस वन, तो यहाँ पर क्या हो सकती है आपकी कई यूनिट इसकी जो है इस ब्रैकेट में बंद हो सकती है और ये आपका एक लंबी श्रृंखला वाला यौगिक बन जाएगा, ठीक है। लास्ट में क्या होगा आपका पी सी एल फाइव, ठीक है। तो पहले क्या है आपका पी सी एल थ्री और लास्ट यूनिट क्या है आपकी, लास्ट इकाई क्या है पी सी एल फाइव, ठीक है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। ये क्या है आपका P C L three, last unit क्या आपका पी सी एल फाइव, ठीक है। बीच में आपका पी सी एल टू और एन और इधर से भी आपका एन से लगा हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से ये क्या हो जाएगा आपका संभव सूत्र हो जाएगा। यह संरचना फास्फोरस 31 एन एम आर स्पेक्ट्रा के साथ कंसिस्टेंट है तथा दो शिखर यानी कि दो पीक दर्शाती है, ठीक है। फास्फोरस किसके साथ, फास्फोरस स्पेक्ट्रा जो है इसके फास्फोरस 31 एनएमआर, जब आपका फास्फोरस 31 का एनएमआर किया गया था, ठीक है, न्यूक्लियर मैग्नेटिक रिजोनेंस, तब उसके साथ में इसका क्या था, ये कंसिस्टेंट है, ठीक है, और इसमें दो शिखर आपको देखने को मिलते हैं कुछ इस तरह से, ठीक है, कुछ इस तरह से आपको दो शिखर देखने को मिलते हैं। ये जो आपका फास्फोरस 31 एनएमआर है, क्या है, पी थर्टी वन एनएमआर, ठीक है, क्या है, फास्फोरस 31 एनएमआर, ठीक है। तो इसकी अगर हम बात करें फास्फोरस 31 एनएमआर की, तो ये एक प्रकार का क्या है, स्पेक्ट्रोस्कोपी है, ठीक है, क्या है, ये एक तरह की स्पेक्ट्रोस्कोपी है, ठीक है, ये स्पेक्ट्रोस्कोपी, ठीक है, जो कि आपका एक विश्लेषणात्मक रसायन विज्ञान तकनीकी है। क्या है आपका, एक विश्लेषणात्मक, विश्लेषणात्मक रसायन तकनीकी है, ठीक है, तकनीकी, यानी कि ये ऐसी तकनीकी है आपका फास्फोरस 31 एनएमआर, जिसमें यौगिकों का क्या किया जाता है, विश्लेषण किया जाता है, ठीक है, जिसमें क्या किया जाता है, यौगिकों का विश्लेषण किया जाता है, ठीक है। तो ये इसमें कितने शिखर आपको मिलते हैं, दो शिखर मिलते हैं, ठीक है। कह रहा है जिनमें कोई भी मुक्त पीसीएल फाइव के संगत नहीं है, तो जो आपको दो पीक मिलेंगे उनमें से कोई भी एक शिखर, ठीक है, कोई भी PCl5 के संगत नहीं है, ठीक है, जो आपका PCl5 है इसके समान कोई भी पीक्स वहां पर नहीं है। इसी प्रकार का एक पदार्थ जब NPCl2 का होल थ्राइज, ठीक है, क्या है आपका NPCl2 का होल थ्राइज को PCl5 के साथ सील्ड ट्यूब में 350 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म किया जाता है तो प्राप्त होता है। जो आपका ऊपर पदार्थ है इसी तरह का पदार्थ, ठीक है, क्या कह रहा है, इसी तरह का पदार्थ जब NPCl2 का होल थ्राइज, क्या है, NPCl2 का होल थ्राइज को PCl के साथ में, इसको किसके साथ में भी PCl5 के साथ में सील्ड किया जाता है, सील्ड ट्यूब में 350 डिग्री सेंटीग्रेड पर जो है हीट किया जाता है। इन दोनों को एक सील्ड ट्यूब में क्या कर दिया है, भर दिया है। अब क्या करना है, 350 डिग्री सेंटीग्रेड पर इन दोनों को गर्म करना है, तब जाके आपका जो यौगिक मिलेगा वो भी लगभग इसी के समान होगा, ठीक है। ये कह रहा है जब NPCl2 सरीखे चक्रीय हैलाइड को CCl4, ठीक है, कार्बन टेट्राक्लोराइड विलायक में 250 से 350 डिग्री सेंटीग्रेड पर ऑक्सीजन की अधिकता में गर्म करते हैं तो रेखीय बहुलक प्राप्त होता है, जिसका कि अणुभार उच्च लगभग कितना है, 2000 होता है, ठीक है, ठीक है, कितना होता है, 20,000, ठीक है, 1 2 3 4, लगभग कितना होगा उसका अणुभार, लगभग 20,000 होगा। कब, जो आपका N P C L two है, ठीक है, क्या है आपका N P C L two है, ठीक है, N P C L two सरीखे चक्रीय हैलाइड को किसके साथ में आपका सी सी एल फोर, विलायक क्या होगा आपका सी सी एल फोर, ठीक है, कार्बन टेट्राक्लोराइड विलायक में 250 से 350 डिग्री सेंटीग्रेड पर ऑक्सीजन की अधिकता में, यानी कि ऑक्सीजन कैसा होगा आपका अधिक होगा, ठीक है, यहाँ पर क्या होगा आपका ऑक्सीजन जो है अधिक मात्रा में होगा, ठीक है। गर्म करते हैं तो रेखीय बहुलक क्या बनता है आपका, रेखीय बहुलक बनता है जिसका अणुभार कैसा होता है उच्च, लगभग कितना है आपका 20,000, ठीक है। तो एक आपका उच्च अणुभार वाला यौगिक आपको प्राप्त मिलेगा, प्राप्त होगा। कह रहा उपर्युक्त अभिक्रिया के संपन्न होने के लिए ऑक्सीजन का होना अनिवार्य है। जो आपकी अभिक्रिया है इसको पूरा करने के लिए या इस अभिक्रिया से उत्पाद प्राप्त करने के लिए ऑक्सीजन जो है कंपलसरी है, ठीक है। ये अभिक्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही होगी। प्राप्त पदार्थ रबड़ के समान है। अब जो आपको पदार्थ मिला है ये कैसा है, इसके गुण जो है वो रबड़ के समान है, ठीक है, या इसकी प्रकृति कैसी है, रबड़ के समान है। तथा जब खींचा जाता है तो यह ठीक उसी प्रकार का एक्सरे डिफ्रैक्शन पैटर्न देता है, ठीक है। क्या करता है, एक्सरे डिफ्रैक्शन पैटर्न, ठीक है, देता है, जैसा कि प्राकृतिक रबड़ देती है, ठीक है। रबड़ को अगर आप खींचोगे तो क्या होगा, तन जाएगी और छोड़ने पर वो दोबारा से अपने उसी फॉर्म में चली जाएगी जिस फॉर्म में थी, ठीक है। ये लंबी स्पाइरल चैन से बना होता है। कैसी चैन होगी आपकी, लंबी चैन होगी, लेकिन कैसी होगी, स्पाइरल चैन होगी, ठीक है। बना होता है रबड़ की भांति, इसमें भी जिग जैग लंबी श्रृंखला बनी होती है, जैसा कि नीचे चित्र में दिखाया गया है। जिग जैग की अगर हम बात करें तो ये होती है आपकी टेढ़ी मेढ़ी। क्या होता है आपका, टेढ़ी मेढ़ी, ठीक है, जिग जैग टेढ़ी मेढ़ी, ठीक है, जैसे आपने पढ़ा होगा जिग जैग मोशन, ठीक है, टेढ़ी मेढ़ी गति। इसी तरह से क्या है आपका, ये जो श्रृंखला होगी ये कैसी होगी, टेढ़ी मेढ़ी होगी, जैसे कि आपका नीचे चित्र में कुछ इस तरह से दर्शाया गया है, ठीक है। तो देख लीजिए टेढ़ी मेढ़ी श्रृंखला कुछ इस तरह से है। नाइट्रोजन से लगा हुआ आपका क्या है, फास्फोरस, फास्फोरस से क्या लगा है आपका दो सी एल ग्रुप, फिर फास्फोरस से नाइट्रोजन, नाइट्रोजन से फिर फास्फोरस से दो क्लोरीन, फिर फास्फोरस से नाइट्रोजन, नाइट्रोजन से फास्फोरस और उसी फास्फोरस से दो क्लोरीन, ठीक है। तो इस तरह से ये एक पैटर्न बना हुआ है, ठीक है। क्या बना हुआ है, ये एक आपका स्पाइरल जो है पैटर्न बना हुआ है, ठीक है, एक्सरे डिफ्रैक्शन पैटर्न, ठीक। तो ये हो जाएगा आपका स्ट्रक्चर जो कि आपका जिग जैग एक लंबी श्रृंखला है।
जिग जैग एक आपकी लंबी श्रृंखला है। उपर्युक्त संरचना का एंड एक सिरे पर PCl5 के तत्व तथा दूसरे सिरे पर PCl4 से होता है, ठीक है। उपर्युक्त संरचना, ये जो आपकी संरचना है इसके एक सिरे पर क्या होगा आपका PCl5 होगा, क्या होगा PCl5, जबकि दूसरे सिरे पर क्या होगा आपका PCl4 होगा, ठीक है। ये कह रहा है, मान लो एक सिरा आपका ये एंड हो रहा है, दूसरा सिरा आपका ये एंड हो रहा है, तो एक सिरे पर क्या होगा आपका PCl5 होगा और दूसरे सिरे पर क्या होगा आपका कह रहा है PCl4 होगा, ठीक है। तो दोनों सिरों पर आपको याद रखना है, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड एक जगह पर, एक जगह क्या होगा फास्फोरस टेट्राक्लोराइड। इस रबर के प्रकार के पदार्थ की मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी का मापन करने से स्पष्ट होता है कि इसके आणविक भार का परास लगभग कितना है, इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, आठ लाख है। कितना है आपका लगभग जो है आठ लाख के आसपास है, ठीक है। मॉडुलस इलास्टिसिटी यानी कि जब इसको आपने क्या करा, खींचा, तब जाके पता चला कि जो आपका यौगिक है इसका अणुभार लगभग कितना होगा, आठ लाख के आसपास है, ठीक है। कह रहा अकार्बनिक रबड़ का एक दोष, ठीक है, इसके कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं। इसकी ससेप्टिबिलिटी टू हाइड्रोलिक अटैक है, क्या है इसकी susceptibility to hydraulic, susceptibility to hydraulic attack है, ठीक है। यानी कि इसकी जो संवेदनशील क्षमता है वो कैसी है, जलीय है। क्या है ससेप्टिबिलिटी की अगर हम बात करें तो इसको कहते हैं संवेदनशील, संवेदनशील, ठीक है। और ये हाइड्रोलिक को कहते हैं हम जलीय, ठीक है। तो क्या होगा, इसकी जो संवेदनशील क्षमता है वो कैसी है, जलीय अटैक है, ठीक है, यानी कि जल पर ये अटैक करने की क्षमता रखती है। अतः यदि इसे कई महीनों के लिए वायु में रख दिया जाए या वायु में स्टोर कर दिया जाए तो अकार्बनिक रबड़ क्या होगा, तो अकार्बनिक रबड़ रबड़ वायुमंडलीय द्वारा हाइड्रोलिक संघनन के कारण भंगुर हो जाती है। क्या होगा, अगर इसको कई महीनों या कई दिनों के लिए क्या करना आपको वायु में रख दिया जाए तो क्या होगा, तो अकार्बनिक रबड़ वायुमंडलीय द्वारा, ठीक है, वायुमंडलीय द्वारा हाइड्रोलिक संघनन के कारण क्या हो जाएगा, भंगुर हो जाएगी, ठीक है, या खराब हो जाएगी। वायुमंडल से क्या मिलेगा भाई, उसके साथ में क्या करेगी ये हाइड्रोलिक, ठीक है, जलीय अटैक, ठीक है, जो भी मॉइस्चर होगा उससे ये क्या करेगी, संघनन कर लेगी और क्या हो जाएगा, ये भंगुर हो जाएगी, ठीक है, धीरे धीरे नष्ट या बेकार हो जाएगी, जिसके परिणाम स्वरूप ऑक्सीजन परमाणु द्वारा chain to chain cross linking बनाती है। किसके साथ में, ऑक्सीजन परमाणु के साथ में क्या बनाती है, chain to chain cross linking का फॉर्मेशन कर लेती है, ठीक है, और क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन उसका हो जाएगा। यूजेज की अगर हम बात करें, ठीक है, यूजेज की अगर हम बात करें, ठीक है, किसके, फास्फोनाइट्रिलिक हैलाइड के कुछ यूज हैं, तो याद रखना है कि फास्फोनाइट्रिलिक हैलाइड तथा इसके व्युत्पन्नों का कोई महत्वपूर्ण उपयोग नहीं है, ठीक है।
तो ये जो आपके फास्फोनाइट्रिलिक यूनिट है या इनके भी उत्पन्न, मतलब इससे फास्फोनाइट्रिलिक हैलाइड से जो उत्पाद आपका बनेगा, जो नया प्रोडक्ट बनेगा इन्हीं से, उनको कहते हैं उत्पन्न, उत्प-, उत्पन्न, ठीक है। तो उनका भी कोई विशेष महत्वपूर्ण जो है उपयोग नहीं है। हालांकि इनका उपयोग फैब्रिक की फ्लेमर प्रूफिंग, प्लास्टिसाइजर तथा सिलिकॉन निर्माण में उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है, ठीक है। किसके निर्माण में, किसके निर्माण में, सिलिकॉन निर्माण में किसके रूप में, उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है, ठीक है। प्लास्टिसाइजर की अगर हम बात करें तो प्लास्टिसाइजर मतलब आपका ये आपका हो गया जैसे प्लास्टिक का आकार देना या प्लास्टिक को ढालना, ठीक है, प्लास्टिक को आकार देना या प्लास्टिक को ढालना, ठीक है, या प्लास्टिक को आकार देना, ठीक है। तो इसी से संबंधित होता है आपका प्लास्टिलाइजर, ठीक है। क्या होता है, प्लास्टिलाइजर, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 36, ठीक है, जिसमें हमने पढ़ा था रेखीय फास्फोनाइट्रिलिक हैलाइड क्या होते हैं, ठीक है, संरचना थी, उसका उपयोग है, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर 36 जो है कंप्लीट हो जाता है। मिलते हैं अगले वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching. अगर आप यूट्यूब चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें।